तो ये वीडियो है फाइनल फाइट का पार्ट फोर और ये इस सीरीज की आखिरी वीडियो होने वाली है। हाँ, मुझे पता है कि ये एक फाइव पार्ट सीरीज वीडियो होने वाली थी, लेकिन कम्युनिटी पोस्ट में पोल के थ्रू मैंने आप सबसे पूछा था कि आपको muzan के फाइट पे एक लंबी वीडियो चाहिए या फिर दो छोटी छोटी वीडियोस। दो छोटी वीडियो होती तो फाइव पार्ट सीरीज होती, एक लंबी वीडियो यानी चौथे पार्ट में ही खत्म। तो आप में से छप्पन हजार लोगों ने बानवे परसेंट वोट के साथ ये फैसला लिया कि भैया हमें एक लॉन्ग वीडियो चाहिए, तो इसीलिए हम फाइनल फाइट को इसी लॉन्ग वीडियो में खत्म कर देंगे। देख सकते हो आप लोग टाइम पे ऑलरेडी कितना लंबा वीडियो है। अब वीडियो शुरू करने से पहले मेरी दो रिक्वेस्ट। पहली रिक्वेस्ट ये कि भैया हमने नया नया Discord सर्वर चालू किया है, तो ज्वाइन करके देखो सर्वर, काफी मजा आएगा। वहां एनिमे पसंद करने वाले कई लोग एक साथ बैठे हैं, आपस में बात करते हैं और मैं खुद वीकली सबसे इंटरैक्ट करता हूं। नाउ दूसरी बात यह कि मैंने अपना Instagram पेज भी Loginion के लिए अलग से खोल के रखा है, तो वहां भी हमें फॉलो कर लेना। वहां आपको डिफरेंट शॉर्ट्स देखने को मिलेगी, मतलब वहां तो रील्स कहेंगे ना, हाँ, जो कि यूट्यूब पे नहीं आएगी, इंस्टा स्पेसिफिक होगी, जो कि नेक्स्ट वीक से शुरू हो जाएगी, तो फॉलो कर लो। दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। सो इसी के साथ शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो कहानी में अब तक सभी अपर मून्स मारे जा चुके हैं, बची है तो सिर्फ NAKIME और अपना Muzan the Michael Jackson. Kiriya Ubuyashiki demon slayers को muzan का लोकेशन देता है और यहां मैं आपको बता दूं कि फिलहाल डीमन स्लेयर्स दो स्क्वाड में बटे हुए हैं। पहला स्क्वाड तुरंत ही muzan के पास पहुंच जाता है और ऐसे में muzan अपने फ्लैश वाले कोकून से निकलता है और इन सभी स्लेयर्स को मार गिराता है। वो उन्हें कंज्यूम भी करने लगता है ताकि वो खुद को फुली रिकवर कर सके। यहाँ muzan तमायो के कटे सर का भी मजाक बनाते हुए कहता है कि तुमने जो अपना मुक्का घुसेड़ के मेरे अंदर जो भी मेडिसिन मुझे दिया था, बेसिकली इस मेडिसिन का काम था कि वो डीमंस को ह्यूमन में तब्दील कर दे, तो muzan को ह्यूमन में तब्दील कर दे, वो बेसिकली काम नहीं किया है, तो तुम्हारा जो सैक्रिफाइस था वो व्यर्थ गया। लेकिन इस वक्त तक शायद muzan को यह बात नहीं पता था कि उस मेडिसिन के और भी प्रॉपर्टीज हैं। इसके बारे में मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। खैर, तो इसके बाद muzan तमायो का सर कुचल के उसे मार गिराता है। अब तमायो के मरते ही युशिरो इसे फील कर पाता है और वो एकदम बौखला चुका था। वहीं किरिया को लगने लगता है कि उसके एक रॉन्ग कॉल की वजह से इतने सारे डीमन स्लेयर्स पलक झपकते मारे गए। वो एकदम परेशान हो जाता है और नम हो जाता है। लेकिन इस वक्त पे उसकी बहन उसे एक थप्पड़ मारती है और बोलती है कि तुम्हारा काम है सभी को इंस्ट्रक्शन देना, muzan अभी जिंदा है तो ऐसे खो मत जाओ, अपने काम पे लग जाओ। तो ऐसे में किरिया वापस से प्लान बनाना शुरू करता है और वो फाइनली ऑर्डर करता है, हाशिराज असेंबल। अब हाशिरा की बात हो रही है तो मैं आपको बता दूं कि इस वक्त ओबेनाई और मित्सुरी NAKIME को मारने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो लोग काफी फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं क्योंकि वो लोग NAKIME तक पहुंच ही नहीं पा रहे। वहीं अगर गियो और तानजीरो की बात की जाए तो ये दोनों muzan के पास पहुंच जाते हैं। इनके बीच लड़ाई शुरू हो जाती है और muzan अपने आर्म्स को काफी एक्सटेंड करता है, जिसमें से ब्लेड जैसा कुछ निकल रहा था और उससे वो इन दोनों पे अटैक कर देता है। गियो और तानजीरो muzan के इस अटैक से बचने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक हमला तानजीरो को लग जाता है, वो भी उसके चेहरे पे। जी हाँ, एक आंख के सामने, जिससे उसका चेहरा अजीब सा हो जाता है एक साइड का, और आंख भी वो खो देता है। अब इस पॉइंट पे muzan को NAKIME के विजन से एक इंफॉर्मेशन मिलती है और वो इंफॉर्मेशन ये थी कि मित्सुरी और ओबुनाई मारे जा चुके हैं। muzan ये सुनकर काफी खुश होता है एंड then वो घायल तानजीरो पे अटैक करता है, ये सोच के कि तानजीरो को भी अब खत्म ही किया जाए। लेकिन तभी एंट्री होती है ओबेनाई और मित्सुरी की, जो कि muzan के इस हमले से तानजीरो को बचाते हैं। जी हाँ दोस्तों, muzan इन दोनों को जिंदा देखकर एकदम शॉक्ड हो जाता है और वो NAKIME से इस बारे में पूछता है। हमें यहाँ पता चलता है कि युशिरो एक्चुअली में NAKIME तक पहुंच गया था और वो उसके सर पे पेपर तलिस्मन अपना डाल दिया था, जिससे वो NAKIME को कंट्रोल कर पा रहा था। जी हाँ, यानी कि muzan को जो विजन्स दिख रहे थे उसे युशिरो कंट्रोल कर रहा था थ्रू NAKIME. वैसे में ऑब्वियसली युशिरो muzan को गलत इन्फो दे रहा था, साथ ही कासल को जो NAKIME मैनिपुलेट कर रही थी muzan के फेवर में, अब कहीं ना कहीं वो muzan के फेवर में नहीं रहा। युशिरो यहाँ muzan से कम्युनिकेट करता है और उससे कहता है कि तू बाहर मिल मुझे, मैं तेरा बैंड बजाएगा।
मिल मेरे को कई बार।
तो अब सिचुएशन ये है कि muzan को वापस से NAKIME पे कंट्रोल करना है, जिसके लिए उसे मेंटली युशिरो से लड़ना है, लेकिन सामने वो फिजिकली ऑलरेडी गियू और ओबेनाई से लड़ रहा है, तो ऐसे में वो कहां फोकस करेगा, इस फिजिकल लड़ाई पे या फिर उस मेंटल लड़ाई पे? जाहिर सी बात है कि वो फिजिकल लड़ाई पे ही ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करेगा, तो ऐसे में वो युशिरो से NAKIME का कंट्रोल नहीं ले पा रहा था। muzan के पास अब कोई रास्ता नहीं था क्योंकि NAKIME काइंड ऑफ उसके अगेंस्ट ही काम करने लग गई थी, तो उसे अब NAKIME को मारना होगा। अब जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दूं कि जो भी डीमंस होते हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं muzan का खून होता है, तो ऐसे में muzan उन्हें कभी भी मार सकता है। वैसे जो लोग सीजन वन देखे होंगे उन्हें यह बात पता होगी। तो NAKIME के मरते ही इन्फिनिटी कासल डोल जाता है और युशिरो और muzan के टग ऑफ वॉर से इन्फिनिटी कासल ध्वस्त हो जाता है। तो ऐसे में ये सभी लोग सरफेस पे आ जाते हैं। जी हाँ, सिटी के एकदम बीचों बीच, और अभी सूर्योदय होने में डेढ़ घंटा बाकी था, यानी कि इन्हें muzan से डेढ़ घंटे तक लड़ते रहना है। इस पॉइंट पे muzan एकदम बौखला गया था और वो सभी से कहता है कि अगर तुम सब में हिम्मत है तो मुझे सनराइज तक रोक के दिखाओ। इसके बाद muzan अपने ब्लेड जैसे आर्म्स को एक्सटेंड करके सभी हाशिराज पे हमला करता है, लेकिन हाशिराज को बचाने के लिए नॉर्मल वाले डीमन स्लेयर्स एक बॉडी वॉल जैसा बनाते हैं और इस हमले को झेल जाते हैं। बेसिकली हम कहें तो वो लोग अपने आप को सैक्रिफाइस करते हैं ताकि हाशिरा बच सके। हम देखते हैं कि तानजीरो भी वहीं गिरा पड़ा था और मैं आपको बता दूं कि muzan उसमें अपना थोड़ा सा खून मिक्स कर दिया था। अब ये खून ह्यूमन को डीमन बनाने वाला खून नहीं था, बल्कि ये एक पॉइजन की तरह था जो कि सेल डिस्ट्रक्शन शुरू कर देता है, जिससे एक इंसान की मौत हो जाएगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि तानजीरो काइंड ऑफ पॉइजन हो गया था और muzan भी कहता है कि अब ये नहीं बचेगा। मीनवाइल दूर कहीं नेजुको को एहसास हो जाता है कि तानजीरो मुसीबत में है और वो तुरंत ही दौड़कर तानजीरो की ओर भागती है। अब नेजुको के तानजीरो की तरफ बढ़ने से किरिया उबियाशिकी खुश नहीं था, क्योंकि ऑफ कोर्स उन्हें नेजुको को बचाना था, वरना अगर muzan नेजुको को कंज्यूम कर ले तो आपको पता ही है क्या होगा। किरिया ऑर्डर देने वाला होता है कि नेजुको को रोको, अपने पास ही रखो, लेकिन तभी किरिया को फील होता है कि उसके पिता उसके कंधे पे हाथ रख रहे हैं और विजन में उसे कह रहे हैं कि नेजुको को जाने दो, वो जहां जा रही है उसे जाने दो, मत रोको। तो बेसिकली नेजुको दौड़े जा रही थी और यहाँ नेजुको को अपने पिता के विजन्स आ रहे थे जो कि उसे गाइड कर रहे थे कि तानजीरो कहाँ है। ऑब्वियसली उससे काफी दूर था। और हाँ, जो लोग कंफ्यूज हो रहे हैं उन्हें मैं बता दूं कि भले ही नेजुको मेडिसिन ले चुकी है ह्यूमन बनने का, लेकिन फिलहाल वो डीमन ही है, अभी तक मेडिसिन उस पर काम नहीं किया है। दूसरी तरफ हाशिराज एकदम स्ट्रगल कर रहे थे muzan से लड़ने में, लेकिन तभी एंट्री होती है ग्योमी और सानेमी की। इनके आने से सभी के अंदर एक जोश भर जाता है और सब लोग मिलकर muzan पे अटैक करते हैं। वहीं कुछ नॉर्मल डीमन स्लेयर्स तानजीरो को फिक्स करने में, यानी कि उसको ठीक करने में लगे हुए थे और हम देख पाते हैं कि तानजीरो अपने इनहेरिटेड मेमोरी को एक्सेस कर पा रहा था, लेकिन एज सुमियोशी। यहाँ तानजीरो को अपने मेमोरी में योरिची दिखते हैं जो कि अपनी पूरी कहानी बताते हैं और योरिची की कहानी मैंने आपको ऑलरेडी बता रखी है, उस पर एक अलग वीडियो है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा। बस इतना बता देता हूं कि इस कहानी से तानजीरो समझ पाता है कि muzan के पास सात दिल और पांच दिमाग है, या फिर पांच दिल और सात दिमाग, ये मैं कभी नहीं सीख पाऊंगा। खैर, अगर हाशिराज की बात की जाए तो सबसे पहले चोटिल होकर मित्सुरी गिरती है। ओबनाई तुरंत ही मित्सुरी के पास जाता है, वो उसके नीड्स को टेंड करता है, मतलब बेसिकली उसको हील वील करने का काम। और यहाँ हम देख पाते हैं कि कैसे ओबनाई मित्सुरी को बहुत चाहता है। ओबनाई मित्सुरी के साथ एक नॉर्मल जिंदगी जीना चाहता था, लेकिन हम सब जानते हैं कि जब तक muzan है कोई भी अपना नॉर्मल जिंदगी नहीं जी सकता है, स्पेशली हाशिराज। इस पॉइंट तक muzan सभी हाशिराज पे हमला करके उनके अंदर अपना खून डाल चुका था, जिससे उनका सेल डिस्ट्रक्शन शुरू हो गया था। डीमन स्लेयर्स की अब हार निश्चित थी, लेकिन तभी युशिरो की बिल्ली इन सब के पास आती है और इन सबको इस जहर का एंटीडोट देती है। जी हाँ दोस्तों, ये एंटीडोट तमायो बनाई थी और इसे लेते ही हाशिराज वापस से हेल्दी दिखने लग गए थे। यहाँ ओबनाई के पास एक कौवा रिपोर्ट लेकर आता है कि कैसे पिछले फाइट में मुइचिरो अपने तलवार को रेड कर पाया था। जी हाँ, पूरा डिटेल्स था उसमें, और ओबनाई समझ पाता है कि वो भी कैसे अपने तलवार को रेड कर सकता है। तो ये सब पता चलते ही ओबनाई क्या करेगा, वेल अपना मार्क को अनलॉक करता है, साथ ही अपने तलवार को रेड कर लेता है। हाँ, रेड तलवार मतलब रेड निचिरेन स्वॉर्ड, जिसके बारे में हमने एक वीडियो में बात कर रखी है। लेकिन ऐसा करने से ओबनाई का काफी ज्यादा एनर्जी यूज हो गया था, जिस वजह से वो काइंड ऑफ फेंट होने लगता है और ऐसे वल्नरेबल पोजीशन में muzan चाहता है कि वो ओबनाई को मार गिराए। तो muzan ओबनाई पे हमला कर देता है, लेकिन ओबनाई बहुत ही अजीब तरह से इस हमले से बचता है, मानो कोई अदृश्य शक्ति उसे बचाई हो। इतना ही नहीं, muzan के दो हाथ भी काटे जाते हैं और उसे दिखता ही नहीं कि कौन उस पर आया, अटैक किया और उसका हाथ काट डाला। अपने सेंसेस का इस्तेमाल करके muzan समझ पाता है कि यहाँ तीन और लोग हैं जो कि उस पर हमला कर रहे हैं, ऑल्दो वो दिख नहीं रहे। ये तीन लोग थे कनाओ, इनोस्के और जेनित्सु। जी हाँ, ये लोग युशिरो के पेपर तलिस्मन का इस्तेमाल करके गायब हो गए थे और muzan पे छुप छुप के हमला कर रहे थे। muzan फौरन इनके पेपर तलिस्मन को कट कर देता है, जिसके बाद ये लोग फाइनली विजिबल होते हैं। इस पॉइंट तक ओबनाई खुद को संभाल चुका था और वो अपने रेड ब्लेड से muzan को कट करता है। सभी देख पाते हैं कि रेड ब्लेड से काटे जाने के बाद muzan का जो रीजनरेशन था वो काइंड ऑफ स्लो हो गया था। ये पता लगते ही ग्योमी और बाकी हाशिराज भी अपना मार्क वगैरह अनलॉक करने का प्रक्रिया शुरू कर देते हैं, साथ ही अपने ब्लेड को भी रेड कर लेते हैं। ये लोग यूशिरो का पेपर तलिस्मान भी इस्तेमाल करते हैं ताकि ये लोग गायब हो सके एंड then Muzan पे हमला किए जा रहे थे। अब यहाँ ग्योमी की बात की जाए तो भैया वो ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड को भी अनलॉक कर चुके थे। तो ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड की मदद से ग्योमी देख पाता है कि muzan के पास सात दिल और पांच दिमाग है, जिसको वो जगह जगह पे घुमाते रहता है, मतलब उसका लोकेशन अपने बॉडी में चेंज करते रहता है। वो इस बारे में सभी हाशिराज को बताते हैं, साथ ही वो सभी हाशिराज को गाइड भी करते हैं कि कैसे वो ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड को एक्सेस कर सकते हैं। अब ग्योमी अगर गाइड कर रहे हो तो कौन नहीं सीखेगा। वेल, दूसरे हाशिराज भी सीख लेते हैं और वो ट्रांसपेरेंट वर्ल्ड को एक्सेस अब कर पा रहे थे। ग्योमी प्लान करते हैं कि वो muzan के बारह वाइटल स्पॉट्स पे अटैक करेंगे, यानी कि सात दिल और पांच दिमाग पे। ऑल्दो ये प्लान काम नहीं कर पाता क्योंकि muzan इन सब को ब्लास्ट करके दूर फेंक देता है। अब इस अटैक के बाद muzan की जो सबसे करीब गिरी थी वो थी कनाओ, और muzan कनाओ को मारने वाला था। वहीं दूसरी तरफ युशिरो का जो एंटीडोट था वो तानजीरो पे काम कर गया था और तानजीरो अब लड़ने के लिए तैयार था। तो तानजीरो ही ऐन मौके पे आके कनाओ को muzan के हमले से बचा लेता है। तानजीरो तुरंत ही muzan का एक हाथ काट देता है, लेकिन इस पॉइंट पे हम देख पाते हैं कि तानजीरो का आधा चेहरा काइंड ऑफ डिफॉर्म हो गया था, स्पेशली उसकी एक आंख जहां पे muzan काइंड ऑफ अटैक किया था। यहां मैं आपको एक बात बता दूं कि अपने इनहेरिटेड मेमोरी में तानजीरो देख पाया था कि योरिची कैसे twelve forms of sun breathing का इस्तेमाल करते थे और तानजीरो उसे अच्छी तरीके से सीख लिया था। तानजीरो यहाँ थर्टींथ फॉर्म को भी अनलॉक कर लेता है, which is to dance forever. यानी कि अगर आप ट्वेल्व फॉर्म्स को एक के बाद एक लगातार करते रहोगे, रुकोगे ही नहीं, तो वो जन्म देता है thirteenth form of sun breathing को। और ये तो मुझे बताने की जरूरत नहीं कि ये फॉर्म बहुत ही ज्यादा डेडली है डीमंस के लिए। तानजीरो डिसाइड करता है कि वो लगातार इन फॉर्म्स को दोहराता रहेगा और muzan के बारह वाइटल स्पॉट्स को काटता रहेगा जब तक कि सुबह ना हो जाए। यहाँ तानजीरो का ब्लेड भी रेड हो चुका था। जी हाँ, पहली बार ऐसा हुआ बिना नेजुको के ब्लड डीमन आर्ट की मदद से। अब muzan देखता है कि भैया ये तो मेरी धोती खोल रहा है। ऑल्दो वो ये नोटिस कर पाता है कि तानजीरो योरिची के कहीं भी नजदीक नहीं है, मतलब योरिची वाज परफेक्ट, तानजीरो भी उतना परफेक्ट नहीं है। तो ऐसे में muzan सोचता है कि इस लड़ाई में कहीं ना कहीं मैं तानजीरो को मार गिराऊंगा, लेकिन जब वो अटैक करता है तो muzan फील कर पाता है कि उसके अंदर पहले जैसी फास्ट पेस अटैक रही नहीं, मतलब वो काइंड ऑफ स्लो हो गया है। muzan को लगता है कि जरूर ये तमायो का जो मेडिसिन था उसके कारण हो रहा होगा, और ऐसे में वो अपने सेल से इस इंफॉर्मेशन को निकालने की कोशिश करता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि muzan अपनी मेमोरी के अंदर झांक रहा था। यहां मैं आपको बता दूं कि जिस किसी भी डीमन को muzan बनाया है जिससे कि वो कनेक्टेड है, तो वो उनकी मेमोरी को देख सकता है, स्पेशली अगर वो उस डीमन को कंज्यूम कर गया है, जैसे इस केस में तमायो, तो वो देख सकता है कि तमायो क्या क्या की थी। तो तमायो की मेमोरी में muzan देख पाता है कि शिनोबू और तमायो मिलकर एक ऐसा ड्रग बनाई थी जो कि muzan को बहुत ही रैपिडली एज कर देगा। तो बेसिकली पिछले तीन घंटे में जो muzan यहां था, मतलब मेडिसिन लेने के बाद, उसमें वो ऑलमोस्ट नौ हज़ार साल एज कर चुका है। इसी वजह से वो स्लो होने लग गया है और muzan के इसी स्लोनेस का फायदा उठाकर तानजीरो अपने ट्वेल्व फॉर्म्स को कनेक्ट करता है और वो ठान लेता है कि भैया अब मैं सुबह तक इसे करता रहूंगा जब तक कि muzan सनलाइट में मारा ना जाए। अब इस पॉइंट पे मैं आपको एक छोटी सी इंफॉर्मेशन दे देता हूं कि युशिरो की जो कैट थी जो कि सबकी मदद कर रही थी वो इस लड़ाई में काइंड ऑफ कट हो गई, लेकिन हाँ इस कैट को लड़ाई से पहले ही डीमन बना दिया गया था तो युशिरो इसे फिक्स कर रहा था। वहीं डीमन स्लेयर्स भी कैट द्वारा दिए गए सीरम वगैरह का इस्तेमाल कर रहे थे ताकि वो खुद को हील कर सके। और हाँ, अब सूर्योदय होने में सिर्फ पचास मिनट बाकी थे। तो इस पॉइंट तक तानजीरो एकदम से अपना Hinokami Kagura twelve form of dance continue किए जा रहा था, लेकिन अब वो अपनी एनर्जी को लूज कर रहा था और muzan सोचता है कि ये सही मौका है जबकि मैं तानजीरो को मार डालूं। लेकिन लड़ाई में तभी एंट्री होती है ओबनाई की, जो कि खुद को हील करके आ गया था और वो तानजीरो को बचाता है। इस पॉइंट पे ओबनाई अपनी दोनों आंखें खो चुका था, लेकिन उसका सांप उसको गाइड कर रहा था। तो तानजीरो ओबनाई muzan से लड़ना शुरू कर देते हैं और इस पॉइंट पे हम muzan के शरीर पे कई स्कार्स को देख पाते हैं। ये स्कार्स वही स्कार्स थे जो कि आज से पांच सौ साल पहले योरिची ने muzan को दिए थे, यानी कि आज तक muzan योरिची के हमले से पूरी तरह से हील नहीं हुआ था और ये स्कार्स ही उसका वाइटल यानी कि वीक पॉइंट्स है। ऐसे में तानजीरो इन वीक पॉइंट्स पे अटैक करना शुरू कर देता है क्योंकि वो भी समझ गया था, उसके पास ऑब्वियसली इनहेरिटेड मेमोरी थी कि भैया यहीं पे योरिची अटैक किए थे, यहीं पे muzan को काटते हैं। और तभी कौवा अनाउंस करता है कि अब सूर्योदय में सिर्फ चालीस मिनट बचे हैं। तो अब muzan की फटने लग गई थी और ऐसे muzan सोचता है कि भैया बाद में लड़ेंगे, अभी यहां से भाग निकलो। लेकिन ओबनाई muzan को भागने नहीं देता और उसके नेक में स्टैब करके उसे रोक लेता है। जी हाँ, ओबनाई यहाँ पेपर तलिस्मन का इस्तेमाल करके अपने स्नेक के विजन को ले पाया था, जिससे कि वो देख पा रहा था बहुत अच्छी तरीके से। दूसरी तरफ नेजुको जो कि तानजीरो से मिलने के लिए दौड़ पड़ी थी, वो कहीं ना कहीं इंसान बनने लग गई थी, यानी कि तमायो का मेडिसिन फाइनली काम करने लग गया था नेजुको पे। और नेजुको याद कर पाती है कि कैसे इस पूरे ड्यूरेशन के दौरान जब वो डीमन थी तो तानजीरो उसकी सेल्फलेसली मदद किया है। बेसिकली नेजुको समझ पाती है कि तानजीरो उससे कितना ज्यादा प्यार करता है। वहीं अगर muzan की बात की जाए तो भैया वो भी समझ गया था कि इस लड़ाई में शायद अब मैं जीत नहीं पाऊंगा क्योंकि तानजीरो और ओबनाई उसे भागने नहीं दे रहे थे। इनफैक्ट अब बाकी के हाशिरा भी हील होकर इस लड़ाई में कूद पड़े थे। ऐसे में muzan अपना वही भगोड़ा टेक्निक इस्तेमाल करने का सोचता है जो वो योरिची के साथ किया था। जी हाँ, अपने आप को बहुत सारे पीसेस में ब्लास्ट कर लेना और भाग निकलना। बट सरप्राइजिंगली muzan अपने आप को यहाँ स्प्लिट कर ही नहीं पाता चाह के भी। ये अगेन हुआ था तमायो के मेडिसिन के कारण। And I think it's the right moment कि मैं आपको बता दूं कि तमायो का मेडिसिन muzan के अंदर किस तरह के केमिकल रिएक्शंस कर रहा था जिससे कि muzan इतना कमजोर हो चुका है। तो बेसिकली तमायो का मेडिसिन जो था वो चार स्टेजेस में काम कर रहा था। तो पहला स्टेज है डीमंस को ह्यूमन बनाने की कोशिश, जो कि muzan पे भी वो ट्राई की थी, लेकिन muzan समहाउ इसको ओवरकम कर पाया, यानी कि muzan वापस ह्यूमन नहीं बना। दूसरा स्टेज था एजिंग फैक्टर, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि कैसे तीन घंटे में Muzan almost nine thousand years age कर चुका है, जिसके कारण वो काफी स्लो हो गया है। तीसरा स्टेज था स्प्लिटिंग प्रिवेंशन। जी हाँ, इसके तहत muzan अपने सेल्स को स्प्लिट नहीं कर पाएगा, यानी कि योरिची के पास वो स्प्लिट करके भागा था ना कितना अठारह सौ पीस में, ये काम muzan इस वक्त नहीं कर पाया। एंड चौथा एंड फाइनल स्टेज है सेल्यूलर डिस्ट्रक्शन, जिसके तहत muzan के अंदर के सेल्स डिस्ट्रक्ट होने लगेंगे और वो बहुत जल्दी रीजनरेट नहीं कर पाएगा। बहुत जल्दी क्या, रीजनरेट कर ही नहीं पाता रहेगा, यानी कि muzan के अंदर बहुत ज्यादा शक्ति नहीं बचेगी जिससे उसकी मौत हो सकती है। muzan भी अब ये सारी बातें समझ चुका था, लेकिन इस पॉइंट पे सभी हाशिरात अपने रेड ब्लेड से muzan पे काफी अटैक कर रहे थे, जिससे उसे काफी चोट आ रही थी और वो हील भी नहीं कर पा रहा था। ऑल्दो यहाँ muzan जरूर सोचता है कि इन सभी हाशिराज के रेड ब्लेड की जो ताकत है वो योरिची वाली नहीं है। योरिची होता तो अभी मुझे आराम से खत्म कर चुका होता, लेकिन हाँ इनके अटैक को मैं काइंड ऑफ झेल पा रहा हूँ स्टिल। सो muzan गुस्से में ब्लास्ट ऑफ करके तानजीरो और ओबनाई को काफी चोटिल कर देता है। इस बार अटैक उबुयाशिकी तक भी पहुंची थी और यहाँ muzan उस कौवे को भी मार गिराता है जो कि लड़ाई को देखकर सब कुछ उबुयाशिकी को बता रहा था, जिससे कि किरिया जो है मतलब अपना उबुयाशिकी वो प्लान्स बना रहा था एंड सबको मैसेज पहुंचा रहा था। muzan अब वापस भागने लगता है, लेकिन यहाँ इनोस्के उसका रास्ता रोकता है। वहीं ज़ेनित्सु तानजीरो को मोटिवेट करता है कि उठो, लड़ो, ये आखिरी मौका है muzan को मारने का, अभी तुम ऐसे नहीं बैठ सकते। इनफैक्ट ज़ेनित्सु खुद भी muzan से भिड़ जाता है। अब इस पॉइंट में मैं आपको muzan के थोड़े पावर्स के बारे में बताता हूं। तो एक तो उसका पावर है जो कि उसका ब्लड डीमन आर्ट है, वो है फ्लेश मैनिपुलेशन, यानी कि वो अपने ब्लड डीमन आर्ट से फ्लेश को मैनिपुलेट कर पाता है। आपने देखा होगा कि वो अभी ककून बन गया था, फिर एनिमे में आपने देखा होगा कि वो कभी बच्चा बन जाता है, कभी बड़ा इंसान बन जाता है, कभी लेडी बन जाता है। बेसिकली वो कुछ भी रूप ले लेता है, not perfectly but in fact कई लोग ऐसा कहते हैं कि वो किसी फ्लेश में जान भी फूंक के उससे भी अटैक करवा सकता है। ना muzan के पास एक और पावर है जिसमें वो किसी के नर्वस सिस्टम पे अटैक करके उसे काइंड ऑफ इमोबाइल कर देता है। ऐसा ही वो कुछ तानजीरो के साथ भी किया, जिससे तानजीरो एकदम से मतलब हेल्पलेस हो गया था, लेकिन तानजीरो यहाँ अपने ब्लेड से खुद को स्टैब करता है। ऑब्वियसली ऐसे पॉइंट पे जहां वाइटल ऑर्गन्स ना हो, जिससे कि अगेन उसे अपने नर्वस सिस्टम का कंट्रोल मिलता है और वो लड़ने के लिए वापस से रेडी होता है। अब जब तक तानजीरो ये सब कर रहा था, मतलब अपने आप को वापस से लड़ने के काबिल बना रहा था, तब तक इनोस्के और जेनित्सु muzan से लड़ रहे थे और वो दोनों काफी चोटिल हो चुके थे। तानजीरो यहाँ फिर से अपना कागुरा डांस शुरू करता है और अपने फेवरेट ट्रियो मिलकर muzan से लड़ना शुरू करते हैं। तानजीरो muzan को वॉल से पिन कर देता है और बदले में muzan भी इन पे हमला करता है, लेकिन अब तक लड़ाई में हील होकर वापस से मित्सुरी और सानेमी आ चुकी थी। muzan मॉन्स्टर की तरह अपना मुंह खोल के अटैक करता है, लेकिन इस अटैक को ओबोनाई अपने ऊपर ले लेता है ताकि तानजीरो muzan को पिन करके ही रखे और उसे कहीं भागने ना दे। अब सूर्योदय का समय निकट था, तो ऐसे में muzan को भागना ही था, तो वो सबको ब्लास्ट ऑफ कर देता है और इसमें तानजीरो अपना एक हाथ खो देता है। बट स्टिल तानजीरो अपने दूसरे हाथ से muzan को पकड़े रहता है। तानजीरो यहाँ अपने स्वॉर्ड को फिर से रेड करने की कोशिश में था, लेकिन उसमें काफी ताकत लगने वाला था जो कि अभी तानजीरो के अंदर था नहीं। तो ऐसे में गियू तानजीरो का तलवार थामता है और दोनों मिलकर अपने स्वॉर्ड को, यानी कि तानजीरो के स्वॉर्ड को रेड करते हैं। तो इस अटैक से muzan को काफी चोट पहुंचता है और अब सूर्योदय भी होने लगा था, यानी कि muzan सूर्य की किरणों से जलने लग गया था। अब muzan के पास एक आखिरी चाल थी जिसके तहत वो अपने आप को एक जायंट बेबी में तब्दील कर लेता है। इस जायंट बेबी फॉर्म के नीचे तानजीरो काइंड ऑफ दब जाता है एंड then muzan इस फॉर्म में इधर उधर भागने लगता है ताकि वो छाव की तलाश कर सके। लेकिन यहाँ सभी डीमन स्लेयर्स और हाशिरा उबुयाशिकी के कोऑर्डिनेशन के मुताबिक muzan को रोक रहे थे, मतलब उसे छाव में नहीं जाने दे रहे थे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस पॉइंट पे सभी लोग काफी इंजर्ड भी थे। muzan अब जमीन खोदकर उसके अंदर घुसने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ग्योमी अपने चेन की मदद से muzan को एकदम पुल किए हुए थे। वहीं गियू, सानेमी और ओबनाई बिना रोके muzan पे हमला किए जा रहे थे। इस पॉइंट पे muzan पूरी तरह से सूर्य की रोशनी से ढक गया था, यानी कि वो जलने लगा था और फाइनली वो मारा गया। जी हाँ, muzan खत्म हो चुका है और ये जानते ही सभी लोगों के अंदर खुशी की एक लहर दौड़ जाती है। ऑल्दो मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि सभी लोग काफी इंजर्ड थे। एक तरफ ग्योमी अपने स्टूडेंट्स को याद करते हैं, जहां उनके स्टूडेंट्स उसके विजन में आकर उनसे माफी मांगते हैं एंड ग्योनी एकदम सांत्वना देते हैं सबको, जिसके बाद वो बच नहीं पाते। जी हाँ, ग्योमी अपना दम तोड़ देते हैं। वहीं मित्सुरी ओबनाई की बाहों में थी और वो ओबनाई से कहती है कि अगले जन्म में मैं तुम्हारी बीवी बनूंगी, और ओबनाई भी कहता है कि अगले जन्म में मैं तुम्हारी रक्षा करूंगा, इस जन्म की तरह नहीं जहां हम दोनों बहुत ही चोटिल हैं। और इसके बाद ये दोनों भी अपना दम तोड़ देते हैं। सानेमी भी ऑलमोस्ट मरकर अपने आफ्टर लाइफ में चला जाता है, लेकिन वहां उसके पिता उसे वापस भेजते हैं, कहते हैं कि तुम्हें अभी जीना होगा। एंड then सानेमी अपनी आंख खोल पाता है, यानी कि वो मरा नहीं था, ऑल्दो वो बहुत ज्यादा चोटिल था। इनोस्के और जेनित्सु बहुत ज्यादा चोटिल थे, लेकिन वो फाइनल फाइट को सर्वाइव कर गए थे। वहीं अगर हम गियू की बात करें तो वो तानजीरो को खोज रहे थे। तानजीरो इस पॉइंट पे सांस नहीं ले रहा था और उसका पल्स नहीं चल रहा था। गियू इससे काफी अपसेट हो जाते हैं और इसी पॉइंट पे यहाँ नेजुको भी पहुंच जाती है, जो कि अब पूरी तरह से ह्यूमन बन चुकी थी। सब कुछ एकदम कंट्रोल में लग रहा था, लेकिन यहाँ पे एक अलग कांड शुरू होता है। तो बेसिकली हम सब जानते हैं कि muzan के अंदर जिंदा रहने की एक स्ट्रॉन्ग will है, तो ऐसे में मरने से पहले वो अपना पूरा ब्लड, फीलिंग्स और पावर्स तानजीरो के अंदर डाल दिया था, जो कि उसके सबसे करीब था। जी हाँ, वो तानजीरो से कन्वे किया था कि सभी डीमन स्लेयर्स को मार गिराओ, यानी कि अगर तानजीरो muzan के इतने सारे खून को सर्वाइव कर गया, यानी कि इस खून से नहीं मारा गया, तो तानजीरो बन जाएगा डीमन किंग तानजीरो। जी हाँ, तानजीरो को तो सन से भी कुछ नहीं होगा, ऑब्वियसली नेजुको को भी कुछ नहीं होता है, तो ऐसे में तानजीरो को हरा पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा, स्पेशली जबकि इतने सारे हाशिरास चोटिल है और कई तो मारे जा चुके हैं। तो फाइनली तानजीरो अपनी आंखें खोलता है और उसकी आंखें muzan की तरह हो गई थी। वो पलक झपकते ही अपने आर्म को और अपने फेस को हील करता है और उसके बगल में एक डीमन स्लेयर खड़ा था जिसे वो एकदम पटाख से उड़ाकर मार देता है। गियू तुरंत समझ जाता है कि यहाँ क्या हुआ है और वो सबको तुरंत ही वापस से अपने स्टांस में आने कहता है, क्योंकि अब उन्हें तानजीरो से लड़ना है। इस पॉइंट पे सभी हड़बड़ी में तानजीरो को सूर्य की रोशनी में जलाने की सोचते हैं और तानजीरो कुछ सेकंड्स के लिए जलता भी है, बट then वो इसको झेल पाता है और उसे कुछ नहीं होता। यानी कि बेसिकली तानजीरो को सनलाइट में भी कुछ नहीं हो रहा है, जो कि हम एक्सपेक्ट भी किए ही थे। एंड then वो गियू पे अटैक करके उन्हें उड़ा देता है। यहाँ जेनित्सु और इनोस्के तानजीरो को समझाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तानजीरो किसी की नहीं सुन रहा था। इनोस्के तो तानजीरो से लड़ने के लिए तैयार भी हो जाता है, बट then वो अपने ही दोस्त से कैसे लड़ता, कैसे उस पर हमला करता, और इस सिचुएशन में इनोस्के रोने लग जाता है। सब कुछ खत्म होता दिख रहा था, लेकिन तभी नेजुको दौड़ती है और वो तानजीरो को हग कर लेती है। जी हाँ, उसे छोड़ती ही नहीं। वो कहती है कि मुझे पता है कि सालों से तुम अपने ऊपर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज लेकर आए हो, लेकिन अभी उन सभी चीजों को खत्म करने का समय है। प्लीज मुझे माफ कर दो कि मैं डीमन बन गई थी और जो कुछ भी इन सालों में हुआ, लेकिन अपने आप को कंट्रोल करो क्योंकि यही डिसाइसिव पॉइंट है। तानजीरो यहाँ नेजुको को भी स्क्रैच करता है, लेकिन नेजुको उसे छोड़ती नहीं, इनफैक्ट उसे ब्रदर ब्रदर कह के पुकारती है। नेजुको के शरीर से खून निकलने लग गया था और गियू यहाँ ऑब्जर्व करता है कि तानजीरो भले ही नेजुको को काट लिया है लेकिन उसे खा नहीं रहा है, यानी कि देखा जाए तो तानजीरो कहीं ना कहीं अपने डीमन बनने को रेजिस्ट कर रहा है। गियू को पता था कि डीमन किंग तानजीरो पे ना तो सनलाइट इफेक्ट करेगा ना ही रेड ब्लेड उतना इफेक्ट करेगा, तो ऐसे में उसके अंदर डीमन से ह्यूमन बनने वाले मेडिसिन को डाला कैसे जाए। I mean Tanjiro अपने निकट किसी को आने ही नहीं दे रहा था। वेल, ऐसे में कनाओ वापस से अपने फाइनल फॉर्म का इस्तेमाल करती है। अब ये फाइनल फॉर्म क्या है, मैंने एक अपने पार्ट वाले वीडियो में बता रखा है डोमा वाले फाइट के अंदर। तो हाँ, उसका इस्तेमाल करके कनाओ की जो दूसरी आंख है उसकी भी रोशनी वो खो देती है, लेकिन वो बहुत ही फास्ट तरीके से मूव करके तानजीरो के पास पहुंचकर उसके अंदर मेडिसिन को इंजेक्ट कर देती है। इसके बाद तानजीरो से कहती है कि तुम्हें होश में आना होगा, तुम अपनी बहन नेजुको को चोट पहुंचा रहे हो और उसे रुला रहे हो। तानजीरो यहाँ कनाओ को भी स्क्रैच करके गिरा देता है, लेकिन इस पॉइंट पे कहीं ना कहीं तानजीरो muzan के सेल से फाइट करने लग गया था। muzan का जो सबकॉन्शियस यानी कि उसका खून, उसका सेल्स था, वो तानजीरो को भड़का रहा था कि अब सब कुछ खत्म हो गया, तुम ह्यूमन बन के कर ही क्या लोगे, तुम तो अपनी बहन नेजुको को भी मार चुके हो, तुम्हारा कोई परिवार बचा नहीं, तो तुम घर जाके करोगे ही क्या। मोरओवर तुमने मार्क अनलॉक किया है तो तुम पच्चीस साल तक ही जियोगे, तो ऐसी जिंदगी से अच्छा तो डीमन बन जाना है, क्या करोगे ऐसी जिंदगी लेके। बेसिकली muzan यहाँ तानजीरो को निगेटिव चीजें बोलकर भड़का रहा था, लेकिन तानजीरो भी कहता है कि मेरे पास जो कुछ भी है मैं उसी में जी लूंगा और मुझे डीमन नहीं बनना है। इसके बाद तानजीरो को विस्टेरिया फ्लावर की खुशबू आने लगती है, यानी कि उसके ऊपर मेडिसिन काम करने लग गया था। वो फील कर पाता है कि सभी लोग उसको muzan के पास से अच्छाई की ओर खींच रहे थे, वहीं दूसरी तरफ muzan उसे अपने पास खींच रहा था। लेकिन तानजीरो का विल था कि वो ह्यूमन बने और ऐसा ही होता है। जी हाँ, जब तानजीरो अपनी आंख खोलता है तो वो वापस से इंसान बन चुका था, यानी कि मेडिसिन काम कर गया। देखा जाए तो मेडिसिन काइंड ऑफ आपके will pay भी डिपेंड करता है। तभी तो वो muzan पे काम नहीं किया क्योंकि उसे कभी ह्यूमन बनना ही नहीं था, लेकिन तानजीरो पे काम किया क्योंकि उसे ह्यूमन बनना था। सभी लोग खुश हो जाते हैं कि तानजीरो जिंदा है, इनफैक्ट वो ह्यूमन ही है, डीमन नहीं बना। और भले ही तानजीरो नेजुको को काटा था, लेकिन वो डीमन नहीं बनेगी क्योंकि अभी अभी तो वो एंटीडोट ली थी, तो उसके अंदर तो एंटीडोट पहले से ही मौजूद है, तो हाँ अभी वो सेफ है। तो इस तरह से muzan फाइनली पूरी तरह से मारा जाता है और यहीं पे फाइनल फाइट खत्म हो जाती है। कनाओ अब दोनों आंखों से अंधी हो चुकी है, मतलब कंप्लीटली ब्लाइंड नहीं, उसे थोड़ा बहुत अभी भी दिखता है, लेकिन हाँ, कुछ ज्यादा काम का नहीं है वो विजन। ऑल्दो कनाओ को यहाँ पे ओबनाई का सांप मिल चुका है जो कि उसके विजन की तरह काम करेगा, यानी कि उसको बताएगा कहाँ देखना है, क्या करना है इत्यादि। डीमन स्लेयर कॉप्स को फाइनली डिसॉल्व किया जाता है क्योंकि अब तो डीमंस बचे ही नहीं, तो डीमन स्लेयर्स का क्या काम। तो डीमंस के मरते ही हमारा भी ये वीडियो खत्म हो गया है। ऑल्दो हमारे मन में अभी कुछ सवाल बाकी हैं, लाइक जो लोग भी मार्क अनलॉक किए थे और इस फाइनल फाइट को सर्वाइव भी कर पाए, क्या वो लोग पच्चीस साल तक ही जिएंगे या उसके बाद भी जी पाएंगे? या फिर एक ये सवाल हो सकता है कि तानजीरो और नेजुको ही सनलाइट को क्यों झेल पाए? मोरओवर muzan के मरने से सारे डीमन मारे गए, तो क्या युशिरो भी मारा गया या फिर वो जिंदा है? वेल, इन सब पे हम किसी रेगुलर वीडियो में चर्चा करेंगे। और मैं बता दूं मेरे पास इन सब का आंसर है, मतलब एकदम परफेक्ट आंसर नहीं लेकिन थियरीज अच्छी खासी है। वैसे मैं आपको बता दूं कि मांगा में एक ऐसा चैप्टर भी है जहां ये सभी कैरेक्टर्स पुनर्जन्म लेकर हमारे अभी के करंट वर्ल्ड में जी रहे हैं। तो बेसिकली मेरा कहना है कि डीमन स्लेयर पे और भी वीडियोस आती रहेंगी, लेकिन अब कम वीडियोस आएंगी और मोस्टली थियरी वाली वीडियो होगी, ना कि एक्सप्लेनेशन। तो उन वीडियो को ना मिस करने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और इस वीडियो की जहां तक बात है तो भैया इस पे तो लाइक ठोक दो, ट्वेंटी के लाइक्स चाहिए, पूरे सीरीज पे बहुत मेहनत हुई है। और अगर लाइक्स पूरे नहीं हो रहे ना तो शेयर करो यार अपने दोस्तों के साथ, एक आदमी कम से कम अपने पांच दोस्तों के साथ शेयर कर दो जिन्हें एनिमे पसंद है। मेहनत बहुत लगा है, लेकिन आप लोग भी थोड़ा सा मेहनत करो, लाइक करो, शेयर करो। इतनी बार बोल रहा हूँ क्योंकि सीरीज खत्म हुआ तो इसी के साथ जो मेरी इच्छा थी ट्वेंटी के लाइक्स ऑन एवरी वीडियो, उसे भी आप लोग पूरा करो और ख़त्म करो। तो बस मेरे पास इतना ही था, तो I will see you guys in the next one. Peace out.